हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज हम कंटिन्यू करेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन। जैसे कि प्रीवियस क्लास में हमने डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म कर कैसे हम बनाते हैं वो सीखा था। आज हम उसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे और मैं उसमें कुछ और वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आपको बताऊंगा। अभी देखिए, आपको मैं पूरा क्वेश्चन नहीं लिख के देता हूं, लेकिन आपको जस्ट उसमें जो इक्वेशन है आपको बोला y equals to a cos x plus b, ठीक है। आपको बोला है कि ये कोई भी एक form a differential equation representing the family of curves है ना, y equals to a cos x plus b। यहाँ पे a एंड b जो है, a और b जो है ये पैरामीटर्स हैं। तो a और b जो है यहाँ पे पैरामीटर्स है, मतलब आर्बिट्री कांस्टेंट है। तो मुझे क्या करना है डिफरेंशियल इक्वेशन में, ये जो आर्बिट्री कांस्टेंट्स हैं इनको रिमूव करना है डिफरेंशिएट करके। अब क्योंकि यहाँ पे दो आर्बिट्री कांस्टेंट है, हमने प्रीवियस क्लास में कॉन्सेप्ट समझा था कि जितने आर्बिट्री कांस्टेंट होते हैं उतने बार मुझे गिवन इक्वेशन को डिफरेंशिएट जरूर करना होता है। नाउ बिकॉज यहाँ पे a और b दो कांस्टेंट्स है, मुझे इसको दो बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अब देखिए ये one of the format of question है। एक तो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन जो हमने प्रीवियस क्लास में जब इंट्रोडक्शन किया था तो समझ लिया था। अब ये क्वेश्चन है, नाउ uh, इसमें हमें क्या करना है, मैं इसको सबसे पहले डिफरेंशिएट करूंगा। तो डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स, ठीक है ना, मैं वो स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं। D y by d x मैं यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। अब क्योंकि मैंने यहाँ पे d y by d x लिखा, मैं यहाँ पे d by d x of लिखूंगा a cos of x plus b। Now a is a constant तो ये बाहर आ जाएगा। नाउ कॉस का डेरिवेटिव होता है नेगेटिव साइन, तो नेगेटिव साइन लिख देंगे, अंदर x plus b as it is रहेगा, फाइन। जिसको कि मैं a cos, ये माइनस और a को हम जब मर्ज कर देंगे तो ये minus a sine x plus b मुझे मिल जाएगा। तो ये मुझे फर्स्ट डेरिवेटिव यानी कि dy by d x मिल गया। अब मुझे इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करना है क्योंकि यहाँ पे दो आर्बिट्री कॉन्स्टेंट्स हैं। तो again differentiating both side with respect to x, because यहाँ पे वेरिएबल मेरे पास x है तो मुझे इसको with respect to x, with reference to x differentiate करना है। दैट मीन्स मुझे यहाँ पे d बाई डी एक्स लगाना है। अब क्योंकि मैंने यहाँ d बाई डी एक्स लगाया है तो मैं इस पूरे इक्वेशन में d बाई डी एक्स लगा दूंगा। तो मुझे यहाँ भी डिफ्रेंशिएट करना है, यहाँ भी डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखिए यहाँ पे d by d x of d y by d x, ठीक है, इस d y by d x का भी d बाई डी एक्स जो कि बन जाता है d two y over d x squared, मुझे सेकेंड डेरिवेटिव मिल गया। नाउ यहाँ पे जब मैं डिफरेंशिएट करूंगा ये minus sign as it is रहेगा, ये ए एज इट इज रहेगा। नाउ साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, हम यहाँ पे चेन रूल लगाएंगे, साइन का डेरिवेटिव होता है कॉस, तो मैं कॉस लिख लूंगा। X प्लस बी को मैं एज इट इज रहने दूंगा। अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता भी हूं तो x का डेरिवेटिव वन आएगा, b का डेरिवेटिव जीरो, मतलब मैं यहाँ पे इंटू वन लिखूं तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, तो उसको हम छोड़ देते हैं, ठीक है ना। नाउ अब मुझे क्या करना है, दो बार डिफ्रेंशिएट कर लिया मतलब मेरा काम हो गया। अ, डिफर-, अ, जब भी हम डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्म करते हैं तो जितने कॉन्स्टेंट्स है उतने बार डिफ्रेंशिएट करना होता है। उसके बाद फिर ये मतलब मेरा स्किल है, अ, जो कि आपको प्रैक्टिस से आएगा, स्किल से आपको पता चल जाएगा। हाँ, मैं आपको कुछ फॉर्मेट्स बता सकता हूँ क्वेश्चन में कैसे वेरिएशन आते हैं, उसमें आप क्या-क्या सोच सकते हो। तो यहाँ पे, अ, जब भी मुझे साइन और कॉस इस टाइप के फंक्शंस मिलते हैं, साइन कॉस, तो देखिए साइन का डेरिवेटिव कॉस, कॉस का डेरिवेटिव साइन, तो ये चेंज होते रहता है। साइन एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे साइन बनेगा, दोबारा डिफ्रेंशिएट करेंगे वापस कॉस बन जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं देखूं तो मेरा original question a cos x plus b था और यहाँ पे मुझे डिफ्रेंशिएट करने से a cos x plus b मिल रहा है, ठीक है। तो, अ, इस टाइप का भी एक क्वेश्चन आता है जहां पे देखिए a cos x plus b originally मुझे y दिया हुआ था और सेकंड डेरिवेटिव मुझे माइनस ऑफ जो ओरिजिनली y दिया था वही मिल रहा है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इस पूरे a cos x plus b को हटा के y बना दूंगा, तो मुझे finally d two y over d x squared is equal to, इस माइनस साइन को एज इट इज रहने देते हैं, a cos x plus b की जगह हम लिख देते हैं y, जो कि फर्दर बन जाएगा d two y over d x squared plus, इस y को दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो ये plus y is equal to zero, which is the required differential equation. ठीक है, तो ये था हमारा मतलब वन ऑफ द क्वेश्चन। अब आपने यहाँ पे देखा हमने किया क्या, दो बार डिफरेंशिएट तो करना ही है, जो कि मैं बिना सोचे भी कर सकता हूँ। हाँ, दो बार डिफरेंशिएट करने से मुझे क्या सीधा सीधा यहाँ पे बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी पड़ी। ये रूल हमेशा अप्लाई नहीं होता कि मैं, अ, दो बार आंख बंद करके डिफरेंशिएट करूंगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं जहां पे मुझे एक बार डिफरेंशिएट करके थोड़ा सा मैनिपुलेशन करके फिर दोबारा डिफरेंशिएट करना पड़ता है। ठीक है, वो भी क्वेश्चंस हम देखेंगे। चलिए ये हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। और अभी हमने जो प्रीवियस क्वेश्चन किया और ये भी जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ये है डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्मेशन के क्वेश्चंस में सब्स्टिट्यूशन वाले क्वेश्चन, जहां पे आपको डिफरेंशिएट करके वैल्यू को कहीं ना कहीं सब्स्टिट्यूट करना होगा। ठीक है, और कितने फॉर्मेट ऑफ क्वेश्चन आएंगे वो हम आगे चल के समझेंगे। फिलहाल के लिए ये क्वेश्चन, तो अभी इस क्वेश्चन में देखिए आपको y square equals to a b minus x and b plus x दिया हुआ है। मैं इस a को छोड़ता हूं। अब हमने बहुत छोटी क्लास से पढ़ा हुआ है, a plus b a minus b होता है a square minus b square, तो इसको मैं b square minus x square ऐसे लिख सकता हूं।
B और b बन जाएगा b स्क्वायर, x और x बन जाएगा x स्क्वायर, प्लस और माइनस होता है माइनस, ठीक है, फॉर्मूला लगा दिया। बाहर a है उसको मैंने एज इट इज लिख लिया, इस y स्क्वायर को एज इट इज छोड़ दिया। इस a को भी मैं अंदर ले जाता हूं तो ये हो जाएगा a times b square minus a times x square. ऐसा करने से मुझे सिर्फ एक फ़ायदा होगा, ये कांस्टेंट है तो ये ज़ीरो बन जाएगा जब मैं इसे डिफ्रेंशिएट करूंगा, ठीक है। अब ये मुझे y स्क्वायर की वैल्यू मिल गई। अब मैं क्या करूंगा, differentiating both sides with respect to x। इतना लिखने के बाद अब मैं क्या करूंगा, यहां पे लिखूंगा d by d x of y square is equal to d by d x of a b square minus a x square, ठीक है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, देखिए ये जो y स्क्वायर है ये बन जाएगा टू वाई। अगर इसमें हम इम्प्लिसिट फंक्शन वाले रूल्स लगाएंगे डिफरेंशिएशन में, इम्प्लिसिट फंक्शंस जैसे कि आपने पढ़ा होगा, तो y स्क्वायर बन जाएगा टू वाई। अगर यहाँ x स्क्वायर होता तो टू एक्स बनता, तो y स्क्वायर है तो टू वाई बनना चाहिए, लेकिन क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल y है जबकि ऑपरेटर x है, तो मुझे एक factor d variable upon d operator यानी d y by d x मुझे लगाना पड़ेगा। हमेशा जो वेरिएबल है उसके साथ d लगा के ऊपर लिखिए और जिसके रेफरेंस में डिफ्रेंशिएट किया उसको नीचे रखिए। तो two y d y by d x is equal to, अब ए स्क्वायर बी स्क्वायर ये भी कांस्टेंट ये भी कांस्टेंट, तो इसका डेरिवेटिव हो जाएगा जीरो माइनस ए कांस्टेंट है एज इट इज रहने देते हैं, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स बन जाएगा। यहाँ पे वेरिएबल भी एक्स है ऑपरेटर भी एक्स है, तो हमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि d x upon d x वो कैंसिल होके वन बन जाएगा। इतना हमने लिख लिया। ये जीरो सामने लिखो नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस ए टू एक्स के बजाय अगर मैं इसे टू ए एक्स लिखूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब देखिए इक्वल टू के इस तरफ एक चीज़ है, इस तरफ एक चीज़ है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, तो इन टू और टू को हम यहाँ पे कैंसिल कर देते हैं, तो मेरे पास बेसिकली बच गया y d y by d x is equal to minus a x, ठीक है, माइनस ए एक्स, इतना बच गया। अब मैं क्या करूंगा, अगेन डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड। उससे पहले मैं इसको एक इक्वेशन नंबर दे देता हूं, लेट्स से इक्वेशन नंबर वन, या फिर हम एक काम करते हैं, ये जो ओरिजिनल इक्वेशन था इसको लेट्स से मैंने इक्वेशन नंबर वन डाला, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू कर दिया। अब मैं इसको फर्दर डिफरेंशिएट करता हूँ, अगेन डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड, ठीक है, अगेन डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड्स।
with respect to x, ठीक है। इतना करना है हमें, again differentiating both side with respect to x। तो यहाँ पे d बाई डी एक्स आ जाएगा, यहाँ पे d बाई डी एक्स आ जाएगा, तो हम लिख लेंगे d by d x of y times d y by d x is equal to d by d x of minus a x, ठीक है, इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको स्टेप वाइज आराम से करूँगा, है ना, ताकि आप इस स्टेप को अच्छे से समझ सको। तो अब ये y एक अलग फंक्शन मान लेते हैं और dy by D x एक अलग फंक्शन मान लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, uv रूल लगा लेंगे, जो कि प्रोडक्ट रूल होता है डिफरेंशिएशन का। माना ये हो गया फर्स्ट फंक्शन, ये हो गया सेकंड फंक्शन। तो first function into d by d x of second function, that is dy by d x plus second function यानी कि dy by d x multiplied by d by d x of first function यानी कि y, ठीक। तो हमने यहाँ पे क्या किया, सपोज ये a है एंड लेट्स से ये b है, तो हमने ये पढ़ रखा है कि हाँ d by d x of a into b क्या होता है। मैं यहाँ पे जस्ट फॉर्मूला लिख देता हूँ, d by d x of a multiply b होता है a times derivative of b plus b times derivative of a। हमने यही रूल लगाया और कुछ नहीं किया। Is equal to minus sign as it is रहेगा, a क्योंकि कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, मेरे पास d by d x of x। अब d by d x of x यानी कि ये कैंसिल होके वन है ना, सॉरी कैंसिल भी छोड़ो है ना, कैंसिल बोलना गलत होगा, बल्कि x का डेरिवेटिव वन होगा है ना, क्योंकि one into x power one minus one यानी कि जीरो, तो माइनस ए बचेगा यहाँ पे, ठीक, माइनस ए बचेगा। ओके, ये हो गया। अब इसको हम फर्दर डिफ्रेंशिएट करते हैं। मैं इक्वेशन नंबर वन छोड़ देता हूँ, इक्वेशन नंबर टू छोड़ देता हूँ, ये बीच की लाइन रब कर देता हूँ, ठीक है, ताकि मैं यहाँ पे आपको समझा सकूँ। अब यहाँ पे देखिए ये y है, इसको मैं एज इट इज लिखता हूँ multiplied by d by d x of d y by d x. अब देखिए d y by d x का d by d x, ये एक्चुअली में इसको लिखा जाता है d two y upon d x squared, ये हमने लिख लिया, प्लस ये d y by d x और ये भी d y by d x है, तो d y by d x multiply d y by d x हो जाएगा d y by d x का होल स्क्वायर, और इज इक्वल टू हमारे पास सिर्फ माइनस ए बचा हुआ है। इसको मैं इक्वेशन नंबर थ्री डाल देता हूँ।
Equation number one, equation number two, equation number three. अच्छा, मुझे दो बार डिफ्रेंशिएट करना था, ये तो मेरा ओरिजिनल क्वेश्चन था जिसको मैंने सिर्फ सिंप्लीफाई किया था। ये फर्स्ट इक्वेशन था, फर्स्ट डिफ्रेंशिएशन करने के बाद ये सेकंड इक्वेशन मिला मुझे दो, दो, दो बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद। अब मुझे करना क्या है, सब्सटीट्यूशन। जैसे कि मैं आपको बता, बताते आ रहा हूँ, यहाँ पे हम मोस्टली सब्सटीट्यूशन वाले क्वेश्चंस कर रहे हैं। तो ए की मुझे वैल्यू मिल गई, अब मुझे उसे सब्सटीट्यूट करना है। जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में भी हमने क्या किया था, सब्सटीट्यूट किया था, y की वैल्यू को लास्ट में सब्सटीट्यूट कर दिया था। यहाँ पे a की वैल्यू मुझे, मुझे मिली है, इसको मैं सब्सटीट्यूट करूं। अब कहाँ करूं, तो देखिए एक तो ये फर्स्ट इक्वेशन है, यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट कर सकता हूँ। दूसरा ये सेकंड इक्वेशन है, यहाँ पे मैं सब्सटीट्यूट कर सकता हूँ। अब ये मुझे जज करना है, मुझे जस्टिफाई करना है कि मैं कहाँ सब्सटीट्यूट करूँ a की वैल्यू। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं a की वैल्यू सब्सटीट्यूट करता हूँ तो यहाँ पे a की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पे a की वैल्यू आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे b बच जाएगा। अगर मैं यहाँ a की वैल्यू, ये जो भी है, देखिए a की जो भी वैल्यू मिल रही है, माइनस ए है, not a problem, minus sign यहाँ शिफ्ट कर सकते हैं। अदर देन दैट अगर मैं इस पूरे इक्वेशन को देखूं तो यहाँ पे देखिए y y x x y है ना, x y मतलब डिफरेंशियल कोफिशिएंट के अलावा और कुछ भी नहीं है, वेरिएबल है, डिफरेंशियल कोफिशिएंट है, दैट्स इट। जबकि यहाँ पे अगर मैं ए की वैल्यू डालता हूं तो मुझे वेरिएबल मिल रहा है, वेरिएबल मिल रहा है, वेरिएबल डिफरेंशियल कोफिशिएंट तो मिलेगा, ये b बच जाएगा। जबकि डिफरेंशियल इक्वेशन में ये आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं होने चाहिए। अब अगर मैं उस a की वैल्यू यहाँ पुट करता हूँ तो देखिए यहाँ पे वेरिएबल डिफरेंशियल कोफिशिएंट a की वैल्यू पुट कर दी तो वो सारा झंझट खत्म हो गया, कोई भी कांस्टेंट दिखाई नहीं दे रहा है। डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्मेशन में मुझे ये ध्यान रखना होता है कि मैं सब्स्टिट्यूशन ऐसी जगह करूं जहां पे मुझे ये जो arbitrary constant A B C D जो मिलते हैं ये दिखाई नहीं देने चाहिए। दैट मीन्स उस ए की वैल्यू अगर मैं यहाँ पुट कर देता हूँ, है ना, मैंने क्या करना है, यहाँ पे माइनस ए है तो मैं माइनस ए की वैल्यू पुट कर देता हूँ यहाँ पे। तो y d y by d x is equal to minus a की जगह मैं इस पूरे y d two y upon d x squared इसको पुट करता हूं, ठीक है, इसको पुट करता हूं तो माइनस ए की जगह ये सारा आ गया मल्टीप्लाइड बाय ये एक्स आ गया, ठीक है। तो हमने क्या किया, इस चीज को एज इट इज लिखा, माइनस ए की वैल्यू यहां से उठाई और उसको माइनस ए की जगह यहां पुट कर दिया इस ब्रैकेट में। इसको हम हटा देते हैं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो।
ठीक है, तो माइनस ए की जगह मैंने ये सारा का सारा उठा के यहाँ पे डाल दिया और ये जो बाहर एक्स था उसको मैंने एज इट इज लिख दिया, दैट्स इट। ठीक है, अब मुझे कुछ नहीं करना है, इस एक्स को ऑल टुगेदर अंदर ले जाना है, रीअरेंज करके लिख देना है और वो मेरा डिफरेंशियल इक्वेशन आ जाएगा। ठीक है, इसको आप रीअरेंज करके लिख सकते हैं या तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट हम ये क्वेश्चन देखेंगे। आपको बोला find the differential equation of all circles touching the x axis at origin. ठीक है, आपको वो सारे सर्कल्स के डिफरेंशियल इक्वेशन निकालने हैं जो एक्स एक्सिस को ओरिजिन पे टच करते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमें थोड़ा सा ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का थोड़ा ढंग से आइडिया होना चाहिए। अब देखिए ये एक्स एक्सिस है and let's say this is Y axis, दोनों एक्सिस जहाँ पे मिलते हैं उसको हम ओरिजिन बोलते हैं। अब क्योंकि बोला है the circle is touching the x axis at origin, अब देखिए सर्कल अगर एक्स एक्सिस को टच कर रहा है तो वो देखिए ये जैसे यहाँ पे मान लीजिए मैं ऐसे बनाता हूँ कि ये एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, चाहे ऊपर से चाहे नीचे से, लेकिन एक स्पेसिफिक पॉइंट बता दिया आपको वो ओरिजिन पे ही टच कर रहा है, तो वो सर्कल ऐसे हम बनाएँगे तो वो ओरिजिन को टच करेगा, मतलब ये एक्स एक्सिस क्या हो गया, उस सर्कल का टेंजेंट हो गया। ठीक है, और ये जो ओरिजिन है वो सर्कल का पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कहलाएगा। तो जो सर्कल का सेंटर है, अच्छा ये मेरा डायग्राम एक्यूरेट नहीं है, ठीक है, मैंने वैसे ही फ्री हैंड बनाया है, बट जो सर्कल का जो सेंटर होगा वो कहीं ना कहीं वाई एक्सिस में होगा। ठीक है, बात समझ में आई क्यों? देखिए ये ओरिजिन है, origin is the point of contact, है ना, टेंजेंट जो है, अब ये तो टेंथ में पढ़ा होगा कि टेंजेंट जो है किसी भी सर्कल को किसी एक पॉइंट पे टच करता है, जिस पॉइंट पे टेंजेंट ने सर्कल को टच किया उसको बोलते हैं point of contact. Point of contact से अगर मैं उसके सेंटर को ज्वाइन करता हूं तो वो परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट होता है, ये बात हमने समझी हुई है। या फिर at the point of contact tangent से अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहा हूं तो वो सेंटर से पास होगा। अब क्योंकि ओरिजिन पे टच कर रहा है मतलब origin is point of contact, तो ओरिजिन से अगर मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं तो वो सर्कल के सेंटर से पास होना चाहिए। अब क्योंकि एक्स एंड वाई एक्सिस ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, ऐसा हमने रेक्टेंगुलर कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में पहले से डिफाइन किया हुआ है। अब क्योंकि एक्स और वाई एक्सिस के बीच में 90 डिग्री का एंगल है और origin is the point of contact, x axis is the tangent, that means Y axis में कहीं ना कहीं उस सर्कल का सेंटर होना चाहिए। तो इस डिस्टेंस को, जैसे कि नॉर्मली सर्कल का इक्वेशन होता है x minus a plus y minus b, ठीक है, whole square, whole square is equal to r square.
ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे। अब because this is a point on y axis, ध्यान रखिएगा this is any point on y axis, क्योंकि हमने अभी समझा सर्कल का, हम्म, जो सेंटर है वो कहाँ पे है, वाई एक्सिस पे है। अब क्योंकि सेंटर वाई एक्सिस पे है तो वाई एक्सिस में एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा होता है जीरो, हमेशा जीरो। एक्स एक्सिस में y coordinate is always zero, Y axis में x coordinate is always zero. इसी वजह से हाँ एक्स एक्सिस का equation, equation of x axis होता है y equals to zero, equation of y axis होता है x इक्वल्स टू जीरो। इस एक्स, इस एक्स एक्सिस में आप कितना भी ऊपर कितना भी नीचे जाओ आपको एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो मिलने वाला है। Same is with x axis. इस एक्स एक्सिस में आप कितना भी आगे पीछे मूव करो वाई एक्सिस की वैल्यू यानी वाई कोऑर्डिनेट आपको हमेशा जीरो मिलने वाला है। अच्छा, एक्स यहाँ पे जीरो है तो हमने जीरो लिख दिया। अब वाई की वैल्यू जो है चेंज हो सकती है। वाई की वैल्यू हाँ लेट्स से बी है, ठीक है ना। अगर y की वैल्यू b है दैट मींस ओरिजिन से इतना डिस्टेंस b है, है ना। हमने कोऑर्डिनेट सिस्टम में यही डिफाइन किया है कि ये जो पॉइंट है ये ओरिजिन से यहाँ तक का डिस्टेंस होता है। तो क्योंकि इस ये जो सेंटर है इसका कोऑर्डिनेट इज बी, मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बी, मतलब सर्कल के सेंटर से पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तक का डिस्टेंस बी, मतलब ये जो बी है ये रेडियस बी हो गया, है ना। यहाँ पे रेडियस भी बी हो जाएगा और सेंटर का ये जो वाई कोऑर्डिनेट है ये भी बी हो जाएगा। अब इस ये जनरल इक्वेशन ऑफ, अ, सर्कल है, इस सर्कल के इक्वेशन में मैं एक्स ए की जगह जीरो डाल देता हूं क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ पे जीरो है सेंटर पे। अच्छा, इसको हमने होल स्क्वायर लिखा प्लस वाई माइनस बी की जगह मैंने बी ही रहने दिया, होल स्क्वायर लिखा इज इक्वल टू आर की जगह भी मैंने बी डाला बिकॉज इस सर्कल का रेडियस भी क्या होगा, वाई कोऑर्डिनेट यानी कि बी होगा। तो ये मैंने लिख दिया। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट, तो ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है, है ना, डिफरेंशियल इक्वेशन में इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं जहां पे हमें ज्योमेट्री के कॉन्सेप्ट्स को यूज करके बस मुझे इनिशियल इक्वेशन फॉर्म करनी होती है। अभी तक हमने जो क्वेश्चंस किए थे वहां पे हमने देखा कि मुझे जो इक्वेशन फॉर्म करने हैं, ठीक है ना, मुझे ऑलरेडी इक्वेशन दिया होता था, बस उसको डिफरेंशिएट करना होता था। लेकिन अब जो क्वेश्चन आपको मिला यहाँ पे आपको इक्वेशन भी नहीं दिया हुआ है, इक्वेशन भी आपको जो है बनाना है, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं। तो ये हो गया, ठीक है, x minus a, uh, sorry, x minus zero and y minus b whole square equals to b square, जिसको कि मैं सिंपल टर्म्स x माइनस जीरो यानी x, तो ये एक्स स्क्वायर हो गया प्लस y माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया is equal to B square हो गया। सबसे पहला काम इक्वेशन मैंने बना लिया, इसको मैं सिंप्लीफाई करता हूँ, ठीक है, वो मुझे इजी हो जाएगा आगे डिफरेंशिएट करने में। हालांकि अगर आपको डिफरेंशिएट करना, इंटीग्रेट करने इसकी अच्छी प्रैक्टिस हो गई, आप यहीं से डायरेक्टली डिफरेंशिएट करके आंसर भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए।
A minus b whole square में लगाऊंगा, this becomes a square minus two a b and b square is equal to b square. अब देखिए यहाँ पे बी स्क्वायर है, यहाँ पे बी स्क्वायर है, दे गेट्स कैंसल्ड, तो मुझे x square plus y square minus two y b की जगह इसको बी वाई अगर लिख दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक। Now what I have to do, I have to differentiate. मैं इसमें चाहे तो इस ज़ीरो को हटा के, हम्म, यहाँ पे इक्वल टू कर देता हूँ, इस minus two by two b y को अगर दूसरी तरफ शिफ्ट करता हूँ तो इक्वल टू के इस तरफ ये प्लस साइन बन जाएगा। ऐसे भी लिख सकते हो या वैसे भी लिख सकते हो, it's totally up to you. अब मुझे इसको सिर्फ डिफ्रेंशिएट करना है। Now because we have only one random and arbitrary constant, मुझे इसको एक ही बार डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने फाइनल इक्वेशन क्या बनाया, x square plus y square equals to two b y, ठीक है। आप इसको चाहे तो x square plus y square minus two b y equals to zero भी लिख सकते हैं, टोटली अप टू यू। अब मुझे इसको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है, बिकॉज एक कांस्टेंट है तो मुझे एक ही बार डिफ्रेंशिएट करना है। So differentiating both sides with respect to x, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव, ठीक है, मैं सबसे पहले लिखता हूं d by d x of x square plus y square equals to d by d x of two b y. अब एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स बन जाएगा, वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव बीच में प्लस का साइन तो मैं प्लस लिख लेता हूं, टू वाई बनेगा, लेकिन यहाँ पे वेरिएबल वाई है, ऑपरेटर एक्स है, तो मुझे d y by d x लिखना है, ठीक है, is equal to two b is a constant. Constant को हम कभी भी डिफ्रेंशिएट नहीं करते हैं अगर वो मल्टीप्लाई विद अ वेरिएबल है, तो टू बी को एज इट इज रहने देंगे। वाई का डेरिवेटिव, अगर यहाँ y की जगह x होता तो x का डेरिवेटिव हो जाता वन, है ना, dx by dx one होता है, तो वन मल्टी है ना मल्टीप्लाई। अब क्योंकि y एक अलग वेरिएबल है, x एक अलग ऑपरेटर है, ऑपरेटर और वेरिएबल जब भी अलग होते हैं तो d वेरिएबल यानी कि y अपॉन d ऑपरेटर यानी कि x, ये हम लगाते हैं। इस वन को हम लिखें नहीं लिखें कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मुझे two b d y by d x मिल गया, ठीक है। इतना मिलने के बाद यहाँ पे मैं टू कॉमन ले लेता हूँ, तो देखिए यहाँ पे मैंने टू कॉमन लिया तो ये अंदर का टू जो है बाहर आ गया। अब ये टू से ये टू कैंसिल, तो बेसिकली मेरे पास अब बच रहा है x plus y times d y by d x is equal to b times d y by d x, ठीक है। या फिर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस b के साथ जो d y by d x लगा हुआ है मैं इसको यहाँ पे डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। इसको यहाँ पे लेके आता हूँ तो ये d y by d x मुझे ऐसे मिल जाएगा, और ये हमें मिल गई b की वैल्यू, ठीक है, b की वैल्यू मिल गई। अच्छा, अब ये जो b की वैल्यू मुझे मिली है इसको मुझे क्या करना है, ये जो ओरिजिनल इक्वेशन है, देखिए यहाँ पे अब ये ओरिजिनल एक इक्वेशन था, लेट अस से इसको हमने इक्वेशन नंबर वन डाला, डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो मैंने वैल्यू निकाली इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू डाला। अब बिकॉज मैंने इसको दो एक ही बार डिफ्रेंशिएट किया क्योंकि एक ही कांस्टेंट था, मान लीजिए यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ता, ठीक है, तो ऐसे सिचुएशन में मैं इसकी वैल्यू कहाँ डालूंगा, ठीक है, तो वो तो मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में भी बताया, ये मुझे जज करना पड़ेगा कि हाँ जैसे एक इक्वेशन में डालने से आपका कोई और कांस्टेंट बच रहा है या नहीं। हाँ, एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है, जिस इक्वेशन से आपने वैल्यू निकाली है, जैसे ये वैल्यू हमने एक बार डिफ्रेंशिएट करके निकाला, इसकी वैल्यू मैं वापस वहीं पुट नहीं करूंगा। जो इक्वेशन डिफ्रेंशिएट होके जिससे वैल्यू निकलती है उसको आप वापस उसी इक्वेशन में पुट नहीं करोगे, किसी और इक्वेशन में पुट करोगे, इस बात का हमें ध्यान रखना है। तो क्योंकि ये डिफ्रेंशिएट होके जो, जो डिफ्रेंशिएट करके मुझे मिला था ये वैल्यू मैं उसमें वापस पुट नहीं कर सकता, तो मेरे पास ये पहला इक्वेशन बच जाता है, मुझे यहाँ पे ही पुट करना होगा, ठीक है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक्स स्क्वायर को एज इट इज़ लिखता हूँ, वाई स्क्वायर को एज इट इज़ लिखता हूँ, टू लिखता हूँ, बी की जगह मैं लिखता हूँ x plus y d y by d x upon d y by d x, यहाँ पे आ गया y, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, रीअरेंज कर सकते हैं, ठीक है, और हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो डिनोमिनेटर में d y by d x है इसको हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा x square plus y square with d y by d x is equal to हमारे पास यहाँ पे, अब ये d y by d x इधर आ चुका है, ठीक है, तो मेरे पास यहाँ बच गया two times x plus y times d y by d x और बाहर में मेरे पास बच गया y। ब्रैकेट ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा x square d y by d x plus y square d y by d x, ठीक है, इज इक्वल टू, अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दो मल्टीप्लिकेशन है, एक यहाँ से भी हो रहा है एक वहां से भी हो रहा है। तो हम एक काम करते हैं, पहले इस x के साथ y मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा xy और इस टू को लगा देंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स वाई प्लस, अब y के साथ y मल्टीप्लाई हो जाएगा वाई स्क्वायर और d y by d x है ना, y इंटू दिस थिंग, और ये टू इधर आके लग जाएगा तो ये हो जाएगा टू वाई स्क्वायर। इतना हो गया। अब इसके बाद हम रीअरेंज करते हैं, ठीक है। आम, इसको यहाँ पे शिफ्ट कर देते हैं, इस x square d y by d x को एज इट इज रहने देते हैं। अब देखिए ये plus y square d y by d x था, वो इधर आएगा तो minus two y square d y by d x बन जाएगा, is equal to two x y, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं d y by d x common लेता हूँ या नहीं भी लेता हूँ, ये y square d y by d x है, ये two y square d y by d x है, माइनस हो रहा है, माइनस प्लस माइनस, यहाँ वाई स्क्वायर है, यहाँ टू वाई स्क्वायर है, तो मेरे पास माइनस वाई स्क्वायर बचेगा और d y by d x बचेगा, या फिर आप कॉमन लेके कैसे भी कर लीजिए, है ना, समझ में आना चाहिए बस। ये एक्स स्क्वायर बच गया, d y by d x बच गया, इज इक्वल टू ये two x y as it is हमने रहने दिया। यहाँ पे d y by d x, d y by d x दोनों के पास कॉमन है, तो मैं एक बार इसको लिख लेता हूँ, ठीक है। तो x square minus y square लिख के मैंने यहाँ पे क्या किया, d y by d x common ले लिया, ये मेरा फाइनल आंसर आ गया। तो required differential equation is x square minus y square d y by d x equals to two x y, ठीक है।